सुंदरबन के पास वाले जंगल मधुबन के अंदर कुछ बादल रहते थे। एक दिन उन बादलों को सूझा कि क्यों ना हमें बरसात करनी चाहिए। इसलिए उन बादलों ने सोचा कि बरसात करने के लिए हमें पानी चाहिएगा और वो बादल पानी की तलाश में घूमते रहे। वो बादल बहुत देर तक घूमते रहे, लेकिन उन्हें कहीं भी पानी नहीं मिला। वो पानी नहीं मिला इसलिए वो बारिश नहीं कर सकते थे। इसलिए वो पानी को ढूंढते ढूंढते पास वाले जंगल सुंदरबन के अंदर आ गए और वहाँ पर सुंदरबन जंगल के अंदर उन्हें एक पेड़ की डाल के ऊपर टुन्नू चिड़ा बैठा हुआ दिखाई दिया। वो बादल टुन्नू चिड़े के पास पहुंचे तो टुन्नू चिड़े को उन्होंने अपनी परेशानी बताई कि हमें कहीं भी पानी नहीं मिल रहा है और हमें बारिश करनी है। उनकी परेशानी सुनने के बाद टुन्नू चिड़ा बोला कि बस इतनी सी बात, तुम लोगों को पानी चाहिए ना, वो तुम्हें हमारे जंगल सुंदरबन के अंदर आराम से मिल जाएगा। चलो मैं तुम्हें वहां पर लेकर चलता हूँ। और टुन्नू चिड़ा उन बादलों को साथ लेकर नदी किनारे चला जाता है और वहां पर उन्हें अच्छा सा पानी मिल जाता है। इस तरह से उन बादलों और टुन्नू चिड़े की अच्छी सी दोस्ती हो जाती है। टुन्नू चिड़ा सुंदरबन जंगल के अंदर अपनी पत्नी टीना और अपनी बेटी टुनटुनी के साथ रहा करता था। एक दिन टीना बाजार जाने के लिए अपने घर से निकली तो उसे रास्ते के अंदर एक पेड़ की डाल के ऊपर अपनी पड़ोसन बबली कबूतरी बैठी हुई दिखाई दी। बबली कबूतरी ने उससे पूछा कि अरे टीना, तुम कहाँ जा रही हो? तो टीना बोली कि बहन, मेरे घर का राशन ख़त्म हो गया है, इसलिए मैं राशन लाने के लिए बाजार जा रही हूँ। तो बबली बोलती है, अरे बहन, राशन तो मुझे भी लेकर आना था, लेकिन मेरी तबीयत बहुत ख़राब रहती है और इस वजह से मैं कहीं जा नहीं पाती हूँ, लेकिन क्या करूँ, मेरी मदद करने वाली कोई भी नहीं है। तो बेचारी टीना कहती है, कोई बात नहीं बबली बहन, तुम एक काम करो, मैं भी तुम्हारे घर का राशन ला देती हूँ, तुम मुझे लिस्ट दे दो। बबली कबूतरी ने उसे फ़ौरन अपने सामान की लिस्ट दे दी और टीना बाजार के लिए चल दी। उसके बाद टीना ने बाजार से सारा सामान खरीदा और बबली कबूतरी के घर पर आ गई। घर पर आने के बाद वो उसे बोली, ये लो बबली बहन, मैंने तुम्हारे घर का राशन भी तुम्हें अच्छे से ला दिया है, तुम देख लो इसमें कुछ कमी तो नहीं रहेगी और अच्छे से इसको चेक कर लेना। उसके बाद टीना वहाँ से चली गई। इसी तरह अगले दिन फिर से जब टीना बबली कबूतरी से मिली तो बबली ने फिर से अपनी बीमारी का बहाना बनाया और टीना को अपने घर का काम करने के लिए राजी कर लिया। अब बेचारी टीना चिड़िया उसके घर का सारा काम करने लगी, झाड़ू पोछे से लेकर बर्तन मांजने तक सारा काम, और बबली कबूतरी आराम से पेड़ की डाल के ऊपर झूला झूलते हुए मौज करने लगी। अब इसी तरह हर रोज़ टीना चिड़िया उसके घर का काम किया करती और बबली कबूतरी मज़े से पेड़ के ऊपर झूला झूला करती। एक दिन उनके पड़ोस के अंदर रहने वाली एक दूसरी सुंदरी कौवी वहाँ पर आती है। वो बबली कबूतरी से मिलती है तो उससे पूछती है कि अरे बबली बहन, मैंने तो सुना था कि तुम्हारी तबीयत ख़राब है, लेकिन तुम तो आराम से पेड़ के ऊपर झूला झूल रही हो, क्या बात है? तो बबली उसे बताती है, अरे बहन, किसी को बताना मत, ये एक राज की बात है। मैंने तो अपनी बीमारी का बहाना टीना से काम करवाने के लिए किया था और देख टीना मेरे घर का सारा काम कर देती है और मैं मज़े से आराम से झूला झूलती हूँ। लेकिन तू ये बात किसी को बताना मत, ये राज सिर्फ हम दोनों के बीच में रहना चाहिए।
सुंदरी कवि बोलती है, अरे बहन तू फिक्र मत कर, ये राज हम दोनों के बीच में रहेगा। अच्छा अब मैं चलती हूँ, मेरे घर भी काफ़ी सारा काम पड़ा है। और ये कहकर सुंदरी कौवी अपने घर पर वापस आ जाती है। अब सुंदरी कौवी चालाक थी, उसने सोचा कि मैं भी कुछ ऐसा ही करती हूँ ताकि मेरे घर का काम भी अपने आप हो जाए। उसी वक्त टीना चिड़िया की बेटी टुनटुनी अपने दोस्तों के साथ सुंदरी कौवे के घर के आसपास खेल रही थी। तो सुंदरी कौवे ने टुनटुनी का आवाज़ देकर अपने पास बुलाया और उसे कहने लगी, अरे टुनटुनी बेटा, तू तो काफ़ी बड़ी हो गई है और कितनी खूबसूरत लगती है। बेटा क्या तू मेरी मदद करेगी? तो टुनटुनी बोलती है कि हाँ काकी बोलो क्या बात है। तो सुंदरी कवि कहती है कि बेटा मेरी तबीयत बहुत ख़राब रहती है और मैं अपने घर का काम नहीं कर पाती हूँ, क्या तुम मेरी थोड़ी सी मदद करके मेरे घर का काम करने में मेरी मदद कर सकती है? तो मेरे पौधों को काम पानी दे दिया करना और साथ में मेरे घर के कामों में थोड़ी बहुत मदद कर देना। क्या तू इतना काम कर लेगी बेटा? टुनटुनी उसकी बातों में आ जाती है और कहती है कि काकी तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारी मदद आराम से कर दिया करूँगी। अब तो हर रोज़ का यही हाल हो गया कि टुनटुनी की माँ टीना बबली कबूतरी के घर पे काम करती और टुनटुनी सुंदरी कौवी के घर का सारा काम किया करती। इस तरह से वो दोनों बेचारे शाम तक पूरी तरह से थक जाती। एक दिन शाम को टुनटुनी और उसका पूरा परिवार एक साथ बैठा था। तो टुनटुनी का मायूस सा चेहरा और थका हुआ चेहरा देखकर उसके पिता टुन्नू चिड़े ने उससे पूछा, क्या बात है टुनटुनी बेटा, तू बड़ी थकी थकी दिखाई दे रही है, कहीं तेरी माँ ने तेरी पिटाई तो नहीं की? तू मुझे बता सकती है, मैं तेरी माँ की अच्छे से खबर लूँगा। तो टुनटुनी कहती है कि पापा ऐसी बात नहीं है, माँ ने मुझे नहीं मारा, वो तो मैं उस सुंदरी कौवे के घर का काम करते करते थक गई हूँ। हमारे पड़ोसी हमारी अच्छाई का फ़ायदा उठाकर हमसे अपने घर का सारा काम करवा लेते हैं। तो टुन टीना भी बोलती है कि हाँ जी, टुनटुनी बिल्कुल ठीक बोल रही है, हमारे पड़ोसी हमारी अच्छाई का कुछ नाजायज़ ही फ़ायदा उठा रहे हैं। मेरा तो मन करता है कि हम लोग कहीं दूसरी जगह पर जाकर अपना घर बना लें, हमें इस घर को छोड़ देना चाहिए। टुन्नू चिड़ा कहता है कि अगर ऐसी बात है तो तुम लोग फिक्र मत करो, हम लोग कल ही यहाँ से चले जाएंगे। और वो सब लोग खाना खाकर आराम से सो जाते हैं। अगले दिन सुबह सुबह तीनों लोग अपने दूसरे घर का पता ढूंढने के लिए चले जाते हैं। वो लोग बहुत जगह ढूंढते हैं लेकिन कहीं भी उन्हें अच्छी जगह नहीं मिलती जहां पर वो लोग अपना घर बना सके। तब टुन्नू चिड़ा कहता है कि तुम लोग एक काम कर सकते हो, हम लोग मेरे एक बादल दोस्त है उसके पास चलते हैं, अगर वो हमें अपनी थोड़ी सी जगह दे देगा तो हम लोग बादलों के अंदर ही घर बना लेंगे। उसके बाद वो तीनों बादल अपने दोस्त के पास चले जाते हैं। बादल के पास पहुंचकर टुन्नू चिड़ा बादल को सारी सच्चाई बता देता है और कहता है कि मुझे दोस्त थोड़ी सी जगह चाहिए जहां पर हम लोग अपना घर बना सकें। बादल भी खुशी खुशी टुन्नू चिड़े को अपने यहाँ पर थोड़ी सी जगह दे देता है। उसके बाद टुन्नू चिड़ा और उसका पूरा परिवार बादल के अंदर घर बनाता है और वहीं पर आराम से रहने लगता है। अब टीना को भी किसी और का काम नहीं करना पड़ता था और अब टुनटुनी भी आराम से अपना खेल सकती थी। उसके बाद वो तीनों आराम से खुशी खुशी वहाँ पर रहने लगते हैं। तो दोस्तों आपको कहानी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।